दोस्तो भारत पिछले कुछ सालों से अंतराश्ट इस्तर पर अपने आर्थिक और कूटनितिक ताकत बढ़ाने के लिए हर बड़े कदम उठाता दिखाई पढ़ रहा है दरसल इसे समझने के लिए हमें सिधा किसी भी देश के पासपोर्ट की तरफ देख सकते हैं कि उस देश के नागरे कितने देश में बिना वीजा के ट्रेवल कर सकते हैं जिससे हमें इस बात का पता चल जाएगा कि कोई देश कितना ताकतवर है और अब इसी की गड़ी में रूस एक ऐसा कदम उठाने जा रहा है जो भारत को कई गुना ज़्यादा ताकतवर बना देगा साथी रूस की तरफ से उठाये जाने वाले इस कदम के बाद ग्लोबल लेवल पर भारती जादा देशों में बिना वीजा के यात्रा कर सकेंगे और इससे हमारी रैंकिंग में भी बड़े सुधार देखने को मिलेंगे तो चलिए बिना समय गवाए जानते हैं क्या की रूस वे कौन सा कदम उठा रहा है लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोटिफिकेशन को दबा ले जिसे ऐसी डेली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके दरसल दोस्तो सामने निकल करा रही लेटेस रिपोर्ट से इस बात का पता चला है कि रूस अब भारतियों के लिए एक ई-वीजा फैसलिटी सुरू करने वाला है जिससे हम बिना लाइन में लगे रूस के लिए वीजा ले सकते हैं जो अंतराश टिस्तर पर भारत की बढ़ पहले ही रूस पर अमेरिका और यूरोप के कई देसों ने प्रतिबन लगाया हो जिसकी वज़े से रूसी नागरे के इन देसों में यात्रा नहीं कर सकते पर फिर भी तेल के बड़े भंडार और एक वेस्टविक मिलिटरी सुपर पावर होने की वज़े से रूस जिस भी इस देस के साथ अपने मजबूस संबंद रखेगा उस देस की गलोबल पावर में भी हमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और अब इसी का इंपक्ट भारत की रैंकिंग पर भी पड़ेगा क्यूंकि इस साल पास्पोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंकिंग 81 नंबर पे थी जो कई कूटनिती ग्रूप से कमजोर देशों से भी कम थी ऐसे में कई एक्सपर्ट का मानना है कि भारत जितने बड़े आर्थिक और सैने सुपर पावर की गलोबल पास्पोर्ट रैंकिंग कम से कम टॉप 50 देशों में तो होनी ही चाहिए लेकिन ऐसा तब तक नहीं हो सकत जब तक जादा से जादा देश भारतिय पास्पोर्ट को बिना वीजा के सुईकार ना करे। मजबूत कर रहे हैं पर जो कदम रूस ने उठाया है इससे काफी फरक पड़ेगा क्योंकि रूस जितने सक्तिशाली देश में अब भारतिय ई-वीजा की सुविधा के साथ यात्रा कर सकेंगे जो सिर्फ चुनिंदा देशों को ही मिली पर सबसे बड़ी बात तो यह है कि यह सिर्फ पहली सीड़ी है दरसल रिपोर्ट की माने तो रूस का भारतियों के लिए ई-वीजा जारी करना बस एक सुरुवाती कदम है जिसके बाद अभी भारतियों को वीजा ओन अराइवल की सुविधा भी दी जाएगी और फिर आकरी में रूस भारत के संबन जब काफी जादा मजबूत होंगे तब हमें वीजा फिरी यात्रा की सुविधा भी मिल सकती है जिसे ग्लोबल पास्पोर्ट इंडेक्स रेंकिंग में भारत अराम से टॉप 60 या टॉप 50 देसों में सामिल हो सकता है जो भारत के लिए काफी बड़ी बात है बतादे की युक्रेन युदिकी सुरुआत के बाद भारत और रूस के दिपक्षे संबन्दों में आर्थिक इस्तर पर एक काफी बड़ा उच्छाल देखा जा सकता है जिसके तहट दोनों देसों का दिपक्षे वेपार 40 अरब डॉलर को भी पार कर गया और मौजुदा समय में 16,000 से भी ज़्यादा छात्र रूस में अलग अलग तरह के प्रोफेशनल कोर्स और डिग्री की पढ़ाई कर रहे हैं साथ ही कई भारतिय वर्किंग प्रोफेशनल रूस में अपना कैरियर भी बनाना चाते हैं जिससे दोनों देसों के पीपल टू पीपल कनेक्शन लगातार बढ़ते जा रहे हैं ऐसे में एक वक्त वेबी आया था जब युक्रेन युद की वज़े से कई भारतिय चात्रों को अपने मेडिकल इंजिनिरिंग समेथ कई अलग-अलग डिगरी कोर्स छोड़कर युक्रेन से बाहर जाना पड़ा तब रूस ने भारतिय चात्रों को ओफर दिया था कि अगर वैच चाहे तो अपने डिगरी रूस में पूरी कर सकते हैं जिसके लिए वहां का प्रशाशन उनकी पूरी साहता करेगा ऐसे में अब इवीजा की सुविदा लागू हो जाना भी भारतिय चात्रों और वर्किंग प्रोफेशनल के लिए काफी बड़ी खुशकबरी है जिससे दोनों देशों को मीच्वल बेनिफिट होगा कुल मिलाकत समझने की कोशिश करें तो रूस के साथ भारत के संबन अब काफी ज़्यादा मजबूत होते देखे जा सकते हैं जिसका असर हमें भारत के उर्जा सेक्टर और डिफेंस सेक्टर बेर भी साफतोर पर देखने को मिलेगा साथी रूस के साथ मजबूत संबन हमें चीन को काउंटर करने में भी मदद करेंगे क्योंकि इससे चीन रूस को भारत के खिलाफ इस्तिमाल नहीं कर सकेगा जो कूटनितिक लेवल पर भी हमारे लिए एक बड़ा एडवांटेज है बरहाल दोस्तो इस वीडियो में तना ही भारत और रूस की इस दोस्ति के लिए कमेंट बॉक्स में एक जैहिन तो बनता है साथ हमारी आने वाली डेली डिफेंस और वर्ल्ड अफेर से जुड़ी इस तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बैल नोटिफिकेशन को जरू दबा लें फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ धन्यवाद जैहिन